हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मेरा नाम कुंदन और यह है Ketomac Shampoo. दोस्तों, यह शैम्पू का हमने फर्स्ट एक्सपीरियंस वाला वीडियो हमने बनाया हुआ था, जिसमें हमने बताया था कि फर्स्ट टाइम में यह शैम्पू कितना Dandruff को रिमूव करता है। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि दो सप्ताह बाद इसका क्या रहा मेरे साथ Experience Ketomac Shampoo का, और वह कितना परसेंट Dandruff को रिमूव करता है। दोस्तों, क्या यह सच में रिमूव करता है और इसके साथ क्या-क्या ध्यान देना चाहिए ताकि Dandruff जल्दी से रिमूव हो जाए, तो इसी के विषय में आज का ये वीडियो होने वाला है दोस्तों डिटेल में। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा देखें और अगर इस चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करें। दोस्तों, यह शैम्पू स्पेशली Dandruff के लिए ही बनाया गया है। हमारा जब Dandruff था तो इससे पहले मैंने बहुत सारा शैम्पू से यूज किया था, हेड एंड शोल्डर, एलोवेरा, मतलब बहुत सारा ऐसा शैम्पू मैंने यूज किया, लेकिन उससे Dandruff बिल्कुल भी नहीं गया दोस्तों। लेकिन जब हमने Ketomac Shampoo के बारे में जाना तो इसे मैंने खरीदा दोस्तों, और इसका मैं अनबॉक्सिंग भी किया हुआ था, तो उसे भी आप जाके देख सकते हैं। दोस्तों, यह शैम्पू को सप्ताह में दो बार लगाना है कुछ इस प्रकार से। तो यह शैम्पू को अच्छे से मसाज कर लीजिए अपने बालों में और दोस्तों उसे पाँच मिनट तक छोड़ दे कुछ इस प्रकार से, जैसे कि इस वीडियो में आप देख सकते हैं। दोस्तों, यह शैम्पू Dandruff के साथ साथ खुजली और कुछ कुछ थोड़ा मोड़ा जख्म जो हो जाता है उसे भी ठीक कर देता है। दोस्तों, यह शैम्पू को यूज़ करने के बाद हेयर में थोड़ा रूखापन भी आ जाता है, तो आप अपने पसंद का ऑयल लगा सकते हैं चार पाँच बूंद, और अच्छे से मसाज कर सकते हैं, जिससे कि और रूखापन दूर हो जाए। और यह शैम्पू खुजली, फंगल, स्केलिंग में जो प्रॉब्लम होता है उसे भी दूर कर देता है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह शैम्पू को लेना चाहिए या नहीं और यह कितना परसेंट काम करता है Dandruff में। दोस्तों, तो ये मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से यह shampoo seventy to eighty percent dandruff remove कर देता है दोस्तों, और वह बहुत अच्छे से रिमूव करता है अगर आप इस शैम्पू को यूज करते हैं तो। अगर दोस्तों यह शैम्पू को आप यूज कर रहे हैं Dandruff के लिए स्पेशली, तो आप अपने बालों में साबुन का उपयोग बाल में बिल्कुल भी नहीं करना है अगर आप शैम्पू का यूज कर रहे हैं तो। अगर आप दोस्तों इस शैम्पू को यूज करने के साथ साथ साबुन का भी यूज कर देते हैं तो आपका Dandruff फिर से आ जाएगा, तो ये आपको बहुत ही ध्यान देना है। तो दोस्तों, अब बात आ जाता है कि यह शैम्पू को खरीदना चाहिए या नहीं। तो हाँ दोस्तों, यह शैम्पू को आप खरीद सकते हैं। यह शैम्पू रियली में वर्क करता है Dandruff में दोस्तों। इसके साथ साथ आप अच्छा ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं या शैम्पू को यूज़ करने के बाद, क्योंकि थोड़ा सा रूखापन आ जाता है बाल में, तो या शैम्पू को ज़्यादा यूज नहीं करना है, ऐसे कि खरीद लिया और आप रोज़ रोज़ यूज़ करने लगा, ऐसा आप शैम्पू के साथ नहीं करना है। सप्ताह में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं, तीन दिन बाद एक बार यूज़ करिए, बहुत ही अच्छा रहेगा Dandruff के लिए दोस्तों स्पेशली। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।